तो ये वीडियो जो है वो एक रिक्वेस्ट पे मैं बना रहा हूँ और रिक्वेस्ट है मेरी स्टूडेंट की जो मुझसे पढ़ती है B.Com फोर्थ सेम में। तो सभी के लिए है वीडियो। और मैं यहाँ पे पहले आपको बता दूँ कि Operating Costing होता है क्या है, कि सिंपल यार कि Operating Costing क्या होता है कि जब आप क्या करते हो किसी सर्विसेज की एक्चुअल कॉस्ट निकालते हो, है ना। जैसे आप बस में जा रहे हो, आप, अ, क्या कहते हैं बस ट्रैवल कर रहे हो, तो वहाँ पर अगर आप मान लो कि आप काठगोदाम से नैनीताल जा रहे हो तो वहाँ पे आपने कैसे पता करा कि यार काठगोदाम से नैनीताल का इतना रुपया हुआ, या अगर हम बोलें कि आप यहाँ से हल्द्वानी से अल्मोड़ा जा रहे हो तो वहाँ से यहाँ तक कितना रुपया, कैसे आपने बता दिया कि यार इतने रुपये हो रहे हैं वहाँ के, वहाँ तक जाने के। तो किसी भी सर्विस के बारे में आप उसकी कॉस्ट जब कैलकुलेट करते हो तो वो किस में करते हो कैलकुलेट, आप Operating कॉस्ट में करते हो, है ना। तो ऐसे ही बहुत सारी सर्विसेज होती हैं, केवल मैं ट्रांसपोर्टिंग सर्विसेज के बारे में बात नहीं करूंगा, मैं सप्लाई के बारे में बात करूंगा जिसमें गैस, वाटर, आप कैसे कैलकुलेट करो ना कि आप, अ, कितना इलेक्ट्रिसिटी आपको पे करना पड़ेगा, चार्ज पे करना पड़ेगा, कितना वाटर आप कितने पर, अ, उसमें चार्ज कर रहे हो हमसे। तो उसी से रिलेटेड जितने भी जो भी क्वेश्चन होते हैं वो सब Operating Costing के अंदर आप सीखते हो कि किसी भी सर्विस की कॉस्ट आपको कैसे कैलकुलेट करनी है। वैसे ही हॉस्पिटल्स आते हैं, होटल आते हैं, कॉलेजेस आते हैं, सिनेमा, सर्कस, फेयर, तो एक्सेट्रा, है ना। तो मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट तो नहीं करूँगा, तो कुछ क्वेश्चन लेते हैं, करते हैं, आज शुरुआत करते हैं, है ना। तो क्वेश्चन बहुत ईजी सा है। क्वेश्चन कह रहा है कि Kanpur transport company is running a bus between two places which are 50 kilometre apart. कि एक कानपुर कंपनी है वो क्या करती है, अपनी एक बस चलाती है एक जगह से दूसरी जगह। जो एक तरफ जो पड़ता है उसका किलोमीटर वो करीबन पड़ता है 50 किलोमीटर, और जो कंपनी की कैपेसिटी है बस की वो कितनी है, 50 पैसेंजर की है, और इसमें से 90% क्या है, कैपेसिटी क्या हो गई है, यूटिलाइज हो चुकी है, है ना। The bus runs all the day of the month and makes 2 round trip per day. जो बस है वो भैया महीने के हर दिन चलती है और एक दिन में वो 2 राउंड लेती है। अब क्वेश्चन कह रहा है कि आपको क्या करना है, चार्ज करना है। अगर कंपनी पाँच, सॉरी, अगर कंपनी 20 रुपये प्रॉफिट चाहती है, ठीक है, किसमें, अगर वो 5 किलोमीटर चले, तो पहले तो आपको कैलकुलेट करना है कि अगर जो गाड़ी है या बस है वो 5 किलोमीटर चलती है तो उसमें कितना फेयर आएगा या कितना रुपया चार्ज होता है, और उसमें आपको कंपनी का 20% प्रॉफिट भी अर्न करवाना है, ठीक है। तो वो आपको कैलकुलेट करना है। अब इसमें निकालने के लिए आपको क्या क्या दिया है, अ, नीचे दिया है कॉस्ट ऑफ बस 8 लाख रुपए, एस्टिमेट लाइफ ऑफ बस 1 लाख किलोमीटर, वेजेस जो ड्राइवर की दी है, कंडक्टर की दी है पर मंथ 8,000 रुपये, टैक्स रुपया इंटर इंश्योरेंस पर ईयर 1,80,000 रुपये, डीजल जो दिया है और, अ, ऑयल पर लीटर जो दिया है वो 30 रुपये दिया है, और बस रन्स, अ, 10 किलोमीटर पर लीटर, 1 लीटर में 10 किलोमीटर चलती है। तो बहुत इजी क्वेश्चन है यार, बहुत ही ज़्यादा इजी है। तो देखते हैं कैसे करते हैं क्वेश्चन को, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए सबसे पहले हम इसमें निकालते हैं कैलकुलेशन ऑफ रन किलोमीटर। ठीक है, तो कैलकुलेशन अगर हम रन किलोमीटर की करें तो कैसे करेंगे यार, बहुत सिंपल है, बहुत इजी है। ठीक है, जो बस चलती है एक तरफ से वो कितने किलोमीटर चलती है, 50 किलोमीटर। जो एक राउंड है उसमें एक तरफ अगर चलेगी तो कितने किलोमीटर चलती है, 50 किलोमीटर। ठीक है, ठीक है, और दो राउंड मारती है, यानी कि देखो एक तरफ अगर 50 किलोमीटर चलेगी तो दूसरी तरफ से जब वापस आएगी तो भी 50 किलोमीटर चलेगी, तो इंटू टू कर लेते हैं, यानी कि 100 किलोमीटर चलती है एक चक्कर लगाने में, इंटू टू कर लिया। उसके बाद पर डे कितने ट्रिप मारती है, दो ट्रिप मारती है, गुड। और हफ्ते में कितने दिन चलती है, सॉरी महीने में कितने दिन चलती है, पूरे के पूरे 30 दिन चलती है, 30 डेज चलती है। तो इसको मल्टीप्लाई कर लो, कितना आएगा, गुड, 6000 किलोमीटर। ठीक है, अब समझने वाली बात यह है कि चलो हमने रन किलोमीटर तो निकाल लिया, दूसरी चीज हम निकालना हमें निकालने की जो जो पड़ेगी वो पड़ेगी हमें पैसेंजर किलोमीटर। अब पैसेंजर किलोमीटर कैसे निकालते हैं, पैसेंजर किलोमीटर निकालने के लिए आपको करना क्या है कि देखो जो आपने रन किलोमीटर निकाला है, कितना रन किलोमीटर निकाला है, 6000। ठीक है, मल्टीप्लाई कर लिया। अब यहाँ पे कितने पैसेंजर की कैपेसिटी है, 50 पैसेंजर की कैपेसिटी है उस बस की। ठीक है, जिसमें से कितना यूटिलाइज हो गया है, 90%, तो 90 में परसेंट को 90 डिवाइड बाय 100 करना पड़ेगा। ठीक है, तो उसको निकालते हैं तो हमारा पैसेंजर किलोमीटर निकाल निकल जाएगा। तो कितना आएगा, very good, two lakh seventy thousand passenger kilometre. तो फिर से समझा रहा हूँ कि रन किलोमीटर या पैसेंजर किलोमीटर कैसे निकालना है आपको, बहुत सिंपल है यार कि देखो आप तो पहले ये कैलकुलेट करो कि जो ट्रिप का जो राउंड है उसका टोटल किलोमीटर वो कितना रास्ता होता है। ठीक है, फिर आपको देखना है कि यार आ, कितने ट्रिप मार रही है, उसके बाद कितने दिन चल रही है, तो उससे आपका रन किलोमीटर निकल जाएगा। दूसरा अगर पैसेंजर किलोमीटर निकालोगे तो भाई आपको सीधे सीधे वही करना है कि इतना तो पहले आपको ले लेना है। ठीक है, उसके बाद कुछ नहीं करना है, पैसेंजर की कैपेसिटी देखनी है, तो उसमें 50 पैसेंजर पैसेंजर की कैपेसिटी है बस में, और कितना यूटिलाइज हो गया वो कर देना है। तो उसको आप निकालोगे, कैलकुलेट करोगे तो उससे आपका पैसेंजर किलोमीटर निकल जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे क्वेश्चन कैसे करना है अपने को। ठीक है, तो सबसे पहले हमें क्या बनानी पड़ेगी यहाँ पे, एक ऑपरेटिंग कॉस्ट शीट तैयार करनी पड़ेगी। तो ऑपरेटिंग कॉस्ट शीट कैसे तैयार करेंगे यार, सिंपल है कि देखो जिसने पढ़ रखा है थोड़ा सा भी और जिसने नहीं पढ़ा है वो वैसे भी समझ जाएगा, कुछ टफ नहीं है। ठीक है, तो सबसे पहले कौन से चार्जेस आते हैं, स्टैंडिंग चार्ज। कौन से चार्ज? स्टैंडिंग चार्ज। अब स्टैंडिंग चार्ज कौन कौन से होते हैं? ऐसे चार्जेस जो क्या होते हैं, चेंज नहीं होते, जिसमें फ्लक्चुएशन नहीं आता, जो रनिंग नहीं होते हैं, जो फिक्स रहते हैं, वो स्टैंडिंग चार्ज होते हैं, जो चेंज नहीं होंगे। कैसे? यहाँ पे कौन कौन सा स्टैंडिंग हो सकता है? सबसे पहले हो सकता है यहाँ पे वेजेस, किसकी? ऑफ ड्राइवर्स और कंडक्टर्स की। तो कितने रुपए मंथ है उनकी? वेरी गुड, आठ हजार रुपये पर मंथ है। ठीक है, तो आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई मत कर देना ट्वेल्व से, केवल आप मंथली निकाल रहे हो। ठीक है, आपको निकालना जो है आप मंथली निकाल रहे हो, ध्यान देना इस चीज़ का। आप क्या निकाल रहे हो? मंथली निकाल रहे हो। ठीक है, तो आपको मल्टीप्लाई नहीं करना है यहाँ पे, तो आठ हज़ार हो जाएगा ये। उसके बाद दूसरा एक्सपेंस आएगा टैक्स, रिपेयर, इंटरेस्ट और किसका? इंश्योरेंस का। ठीक है, अब ये कैसे निकालेंगे? टोटल जो पर ईयर का हमें दे रखा है वो कितना दिया है? एक लाख अस्सी हजार। पूरे साल का कितना दिया है हमें? एक लाख अस्सी हजार। अगर हम इसको ट्वेल्व से डिवाइड कर दे तो हमें एक महीने का मिल जाएगा। तो सीधे आप ट्वेल्व से डिवाइड कर दो कितना आ जाएगा? पंद्रह हजार। Very good. अब यहाँ पे और तो कोई स्टैंडिंग चार्ज मुझे नहीं दिख रहा है, बाकी सब रनिंग ही है। ठीक है, तो हम इसको ऐड कर लेते हैं। अब अगर इसको हम ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा? ट्वेंटी थ्री थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, अब जब हमारा स्टैंडिंग चार्ज निकल गया तो हमें दूसरा कौन सा निकालना है? यहाँ पे बी हमें निकालना है रनिंग एंड मेंटेनेंस चार्जेस। तो रनिंग और मेंटेनेंस चार्जेस कैसे आपको निकालना? सबसे पहले तो आपको निकालना है यहाँ पे डीजल और ऑयल की कॉस्ट। ठीक है, डीजल एंड ऑयल कॉस्ट। तो डीजल और ऑयल की कॉस्ट कैसे निकलेगी यार? तो डीजल की कॉस्ट निकालने के लिए देखिए ध्यान से देखना, डीजल की जो कॉस्ट है, एक लीटर की कॉस्ट कितनी है डीजल की? क्वेश्चन के हिसाब से तीस रुपया है। जो कॉस्ट है, है ना, एक लीटर की वो कितनी है? तीस रुपया है। ठीक है, उस एक लीटर में उस एक लीटर में कितने किलोमीटर चलती है? दस किलोमीटर चलती है, ठीक है। उस एक किलोमीटर में, सॉरी, उस एक लीटर में कितने किलोमीटर चलती है? दस किलोमीटर चलती है। और टोटल तीस दिन कितने किलोमीटर चली? छह हजार किलोमीटर चली। फिर समझा रहा हूं कि एक लीटर में कितनी कॉस्ट आ रही है? तीस रुपए आ रही है। उस एक लीटर में कितने किलोमीटर चल रही है? दस किलोमीटर चल रही है। और टोटल तीस दिन कितने किलोमीटर चली? छह हजार किलोमीटर चली। तो कितनी कॉस्ट आएगी इसकी? कैलकुलेट करो कितनी आएगी, अट्ठारह हजार, ठीक है। दूसरा जो यहां पे आपको दिया है डेप्रीसिएशन, दिया नहीं है, छुपा हुआ है, आपको देखना पड़ेगा। तो डेप्रीसिएशन कैसे पता चला? डेप्रीसिएशन यहां पे कैसे निकालना कि देखिए जो बस की कॉस्ट है वो भी दी है, एस्टिमेटेड लाइफ ऑफ बस भी दी है। तो यहाँ इसको भी देख के आपको पता चलेगा कि भैया यहाँ पे क्या निकालना है, डेप्रिसिएशन निकालना। और वैसे भी डेप्रिसिएशन निकालते हैं क्योंकि जब कोई गाड़ी चलती है तो उसमें घिसावट आती है, ठीक है, इरेक्शन आता है, जिसकी वजह से क्या होता है उसकी वैल्यू कम होती है, इसको हम बोलते हैं क्या, डेप्रीसिएशन, ठीक है। अब डेप्रीसिएशन की बात करें तो डेप्रीसिएशन कैसे कैलकुलेट करेंगे कि भाई जो उसकी कॉस्ट है, फॉर्मूला कहता है कि जो उसकी कॉस्ट है, कॉस्ट कितनी है, आठ लाख रुपए। कॉस्ट कितनी है उसकी, आठ लाख रुपए। और जो लाइफ है उसकी बस की, उसकी लाइफ जो कितनी है वो कितनी है, एक लाख किलोमीटर। सॉरी यहां हमने जीरो बढ़ा दिया गलती से। तो उसकी जो लाइफ है, एस्टिमेट लाइफ, वो कितनी है, एक लाख किलोमीटर, ठीक है। और टोटल किलोमीटर कितने चल रही है भैया महीने में, छह हजार। कुछ नहीं करना है, ध्यान दो, कॉन्सेप्ट समझो यार कि cost divided by estimated life of bus multiply by running kilometre, ठीक है। तो उससे महीने का आपको निकल जाएगा डेप्रिसिएशन। ईयर का निकालना चाहते हो तो ईयर के किलोमीटर से मल्टीप्लाई कर लेना, तो ईयर का निकल जाएगा। महीने का निकालना तो महीने से मल्टीप्लाई कर लो, कितने महीने में चली, है ना। तो आप कैलकुलेट करो कितना आएगा, तो कैलकुलेट करोगे तो कितना आएगा, फोर्टी एट थाउजेंड, ठीक है। कितना आया, फोर्टी एट थाउजेंड। अब हम सबको ऐड कर देते हैं तो क्या निकलेगी हमारी इससे, टोटल कॉस्ट। और टोटल कॉस्ट को कैलकुलेट करोगे तो कितने आएगी, एट्टी नाइन थाउजेंड रुपीज। ठीक है, ये तो आपने निकाली कि टोटल एक महीने में जो बस चल रही है, छह हजार किलोमीटर जो बस चल रही है उसमें कॉस्ट कितनी आ रही है, एट्टी नाइन थाउजेंड। ठीक है, अब हमें क्वेश्चन ने पर हमें ये पूछा था कि आपको कैलकुलेट करना है cost rupees five passenger kilometre, cost per five passenger kilometre की भाई जो पांच किलोमीटर में कितना रुपया पड़ेगा आपका कॉस्ट। ठीक है, तो चलो देखते हैं कैसे निकालेंगे उसको। चलो तो हमें निकालना क्या है यहाँ पे, कॉस्ट पर फाइव पैसेंजर किलोमीटर। ठीक है, इसको निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, अपनी टोटल कॉस्ट चाहिए। इसको फोकस कर देते हैं एक जगह पे, फोकस नहीं हो रहा है। तो हमें क्या चाहिए, अपनी टोटल कॉस्ट चाहिए। टोटल कॉस्ट कितनी है हमारी, एट्टी नाइन थाउजेंड, और डिवाइड में हमें रखना पड़ेगा total passenger kilometre. Total passenger kilometre कितना निकला था हमारा, टू लाख सेवेंटी थाउजेंड किलोमीटर। ठीक है, और हमें कॉस्ट कितने रुपए की निकालनी है, सॉरी कितने किलोमीटर की निकालनी है, फाइव किलोमीटर की निकालनी है। ठीक है, तो कितना आएगा, देखो इसके लिए आपको यह करना पड़ेगा, कैलकुलेशन करनी पड़ेगी किससे, कैलकुलेटर से। ठीक है, तो कैलकुलेटर से निकाल के बताइए कितना आएगा। बहुत सिंपल है, कितना आएगा, one point six four eight one five. ठीक है, अब केवल यही नहीं निकालना है, इसमें और भी कुछ है, क्योंकि कंपनी ने कहा था कि भाई कॉस्ट तो पहले पता करना, और कंपनी ने डिजायर ये करा है कि भैया मैं बीस परसेंट उस फेयर में प्रॉफिट भी होना चाहिए। तो हमें तो पता चल गया कि भैया अगर पाँच किलोमीटर चलेगी तो, तो हमें पता चल गया कि उसमें one point six four eight one five जो आएगी कॉस्ट आएगी। ठीक है, अब हमें इसमें ऐड करना है, क्या ऐड करना है, प्रॉफिट ऐड करना है। प्रॉफिट ट्वेंटी परसेंट ऑन फेयर, तो ट्वेंटी परसेंट निकाल लो फेयर का, है ना, फेयर का ट्वेंटी परसेंट निकाल लो और वो उसमें ऐड कर दो। ठीक है, तो ट्वेंटी परसेंट कितना आएगा, zero point four one two zero four. इन दोनों को प्लस कर लो तो कितना आएगा, टोटल फ्रेट आएगा two point zero six zero one nine. तो ये आएगा आपका एक्चुअल में फेयर, जो उसमें क्या मिला है, प्रॉफिट भी ऐड है कितना, ट्वेंटी परसेंट। तो ये क्वेश्चन ऐसे करना था। ठीक है, चलो एक दूसरा क्वेश्चन और लेते हैं।
तो एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन में फिर से है, Anami transport company has been given a route of 40 kilometre long to run a bus. तो एक अनामी ट्रांसपोर्ट कंपनी है भाई, 40 किलोमीटर चलती है, ठीक है। The cost of bus is 10 lakh, it has been insured 3% per annum, annual tax is 20,000। Other cost जो है वो ऐसे दे रखी नीचे, रेंट ऑफ गैरेज जो दिया है 2000 रुपये per month, annual repair charges 20,000 रुपये, लाइफ ऑफ बस 5, अ, ईयर्स का दे रखा है, ठीक है, 5 ईयर्स तक रह सकती है। सैलरी ऑफ ड्राइवर 3000 रुपये per month, salary of conductor 2000 per month, salary of driver and conductor is addition to 10% and commission which is to be shared equally by driver and conductor. तो क्वेश्चन में ये भी बोला है कि साथ साथ कि जो सैलरी है ड्राइवर कंडक्टर की वो 10% उनमें भैया उसमें कमीशन भी देना है आपको, जो ड्राइवर और कंडक्टर को इक्वल बटेगा, ठीक है, 10% उनकी सैलरी में ऐड कर देना आप, ठीक है। उसके बाद उन्होंने बोला है कॉस्ट जो स्टेशनरी की है वो 1000 रुपये पर मंथ है। सैलरी जो है मैनेजर कम अकाउंटेंट आपने रख रखा है अपने वहाँ, जिसको आप 7000 रुपये पर मंथ देते हो। फिर क्वेश्चन कह रहा है कि petrol and oil charges will be 500 पर 100 किलोमीटर। तो जो पेट्रोल और ऑयल का जो चार्ज है वो है 100 किलोमीटर पे 500 रुपये। The bus will make 3 up and down trips, जो 3 अप एंड डाउन ट्रिप्स लेती है उसके हिसाब से जो एवरेज जो पैसेंजर का ईच ट्रिप है वो 40 है, और assuming 15% profit is to be taken, आपको 15% प्रॉफिट लेना है उसमें फेयर में, और calculate the bus fare to be charge from the each passenger. तो आपको एक पैसेंजर या हर ईच पैसेंजर के हिसाब से आपको बस का फेयर निकालना है, कैलकुलेट करना है। The bus will run on an average 25 days in a month. तो भैया जो बस चलती है वो महीने में 25 दिन चलती है। अब आपको सबसे पहले हम क्या करते हैं कि हम क्या करते हैं, सबसे पहले टोटल पैसेंजर किलोमीटर निकालेंगे इसमें, ठीक है। तो टोटल पैसेंजर किलोमीटर निकालने के लिए सबसे पहले हमें क्या चाहिए, यहाँ पे हमें चाहिए कि जो बस है, है ना, वो कितने किलोमीटर चलती है, 40 किलोमीटर चलती है, ठीक है। कितने अप एंड डाउन ट्रिप्स लेती है, 3 अप एंड डाउन ट्रिप्स लेती है, ठीक हो गया, ये भी हमें समझ में आ गया, ठीक है। और एक बार में कितने चक्कर मार रही है भाई, एक साइड से तो है 40 किलोमीटर, दोनों साइड से थोड़ा ना है, दोनों साइड को मिला के 40 किलोमीटर थोड़ा ना है, एक ही साइड से 40 किलोमीटर, तो इंटू 2 भी करो आप, ठीक है। तो मल्टीप्लाई कर लो, कितने दिन चलती है, 25 दिन चलती है, ठीक है। और पैसेंजर कितने आते हैं उसमें, चालीस पैसेंजर की कैपेसिटी है उसकी, तो इंटू फोर्टी कर लिया यहाँ पे। अब देखते हैं कितना निकलेगा। Very good, two lakh forty thousand. फिर समझा रहा हूँ कि चालीस किलोमीटर चलती है, तीन अप एंड डाउन ट्रिप्स लेती है, ठीक है। एक तरफ से चालीस किलोमीटर है तो दो तरफ से मल्टीप्लाई टू, पच्चीस दिन चलती है महीने में, और चालीस पैसेंजर की किलो, पैसेंजर किलोमीटर क्या है, कैपेसिटी है उसकी। चालीस पैसेंजर जो उसकी क्या है वो एवरेज है, ठीक है, उसकी कैपेसिटी है चालीस पैसेंजर बैठाने की, तो ये आ गया। अब इसको कैलकुलेट करा तो हमारा क्या निकल गया, टोटल पैसेंजर किलोमीटर यहाँ पे निकल गया, ठीक है। अब ये तो हमारा निकल गया। अब हमें निकालना है यहाँ पे जो मेन चीज़ जिसको हम, जिसके लिए हम रुके हैं वो है फेयर पर पैसेंजर किलोमीटर की भैया कैसे निकलेगा। तो उसके लिए हमें पता करना पड़ेगा कि टोटल टेकिंग कितनी आएगी या टोटल Operating कॉस्ट वो कितनी होगी या टोटल टेकिंग कितनी होगी, ठीक है। तो हमें कैलकुलेट करनी पड़ेगी। कैसे कैलकुलेट करेंगे तो ध्यान दीजिए क्वेश्चन पे। क्वेश्चन आपके स्क्रीन में था, आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, मुझे पता है। अगर नहीं समझ में आया तो वीडियो को रोको, फिर एक बार पढ़ो क्वेश्चन को, फिर देखो उसका सॉल्यूशन कैसे होगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो चलो भाई पर मंथ के हिसाब से बनाते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या बनानी पड़ेगी, एक कॉस्ट शीट बनानी पड़ेगी, ठीक है, Operating कॉस्ट शीट बनानी पड़ेगी यहाँ पे। अगर आपको राइटिंग बुरी लग रही हो तो कृपया उसके लिए मुझे माफ़ करें, मैं आपसे तहे दिल से सॉरी बोलता हूँ उस बात के लिए, क्योंकि मुझे पता है मेरी राइटिंग इतनी अच्छी नहीं है, बट यार राइटिंग को भूल जाओ ना यार, फीलिंग को समझो, है ना। तो स्टार्ट करते हैं कि कॉस्ट शीट कैसे इसकी बनेगी, तो देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले कौन से चार्जेस आते हैं, अभी हमने कौन से लिए थे पिछले वाले क्वेश्चन में, सबसे पहले कौन से चार्जेस आते हैं, स्टैंडिंग चार्जेस आते हैं, ठीक है, स्टैंडिंग चार्जेस। तो स्टैंडिंग चार्जेस कौन कौन से हैं यहाँ पे, सबसे पहले स्टैंडिंग चार्जेस फिर बता दे रहा हूँ कि स्टैंडिंग चार्जेस वो चार्जेस होते हैं जो चेंज नहीं होते हैं, फ्लक्चुएट नहीं होते हैं, रनिंग में नहीं होते हैं, वेरिएबल नहीं होते हैं, फिक्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या आएगा, इंश्योरेंस। भाई इंश्योरेंस चेंज थोड़ी ना हो रहा है यहाँ पे, है ना, तो इंश्योरेंस चार्जेस, ठीक है। तो क्वेश्चन में हमने सबसे पहले यही चीज़ पढ़ी थी कि जो उस बस की जो कॉस्ट है वो कितनी है, दस लाख रुपए है, ठीक है। कितने परसेंट पे इंश्योरेड है, तीन परसेंट पे इंश्योरेड है, ठीक है। कितने परसेंट पे, तीन परसेंट पे। हमें कितने महीने का निकालना है चार्ज, एक महीने का, तो वन बाय ट्वेल्व निकालोगे तो कितना आएगा, वेरी गुड, कितना, पच्चीस सौ। दूसरा हमें निकालना है यहाँ पे हमारा टैक्स। हमारा एनुअल टैक्स कितना है? बीस हज़ार। हमें कितने महीने का निकालना है? केवल एक महीने का चार्ज करना है, तो डिवाइड कर दो ट्वेल्व से, कितना आएगा? वन सिक्स सिक्स सेवन। ठीक हो गया। तीसरा क्या आएगा? गैरेज का रेंट। गैरेज का रेंट चेंज होना होता है, तो गैरेज का रेंट कितना आएगा? दो हज़ार रुपये। ठीक है। सैलरी जो ड्राइवर की है वो चेंज थोड़ी ना होती है, तो सैलरी जो ड्राइवर की आएगी वो कितनी आएगी यहाँ पे? सॉरी तीन हज़ार रुपये। ठीक हो गया। उसके बाद सैलरी ऑफ कंडक्टर कितनी आएगी? हाँ कितनी? दो हज़ार। वेरी गुड। उसके बाद कॉस्ट ऑफ स्टेशनरी, तो कॉस्ट ऑफ स्टेशनरी कितनी है? एक हज़ार रुपये पर मंथ। ठीक हो गया, वेरी गुड, सही जा रहे हैं हम लोग क्वेश्चन में, गलत नहीं कर रहे हैं। ठीक है, और जो वो एडिशन वाला कमीशन वाला जो पार्ट था वो यहाँ नहीं करेंगे, हम अलग जगह पे करेंगे, उसको नीचे करेंगे, तो इसको आप फिक्र मत करो कि हमने इसमें ऐड नहीं करा तो ये गलत हो गया, ऐसा मत समझो, आप नीचे करेंगे इस चीज़ को। ठीक है, तो कॉस्ट ऑफ स्टेशनरी कितनी है? एक हज़ार रुपये है। और जो हमने सैलरी पे करा है, सैलरी ऑफ मैनेजर, और वो अकाउंटेंट भी है, तो उसको हमने कितना पे करा? सेवन थाउजेंड पर मंथ। ठीक है, मुझे लगता है आपको चीज़ समझ में आ गई होगी। तो ये सारे जो भी एक्सपेंस हैं वो स्टैंडिंग है, क्यों? क्योंकि उसमें फ्लक्चुएशन नहीं आ रहा है, रनिंग में नहीं है, नहीं आपको देना ही है, है ना। तो उनको ऐड कर दो, कितना आएगा ऐड करके? जल्दी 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 ऐड करो। वेरी गुड, कितना? One nine one six seven. Very good. अब ये तो हमने निकाल लिया, अब हमें कौन से निकालने हैं? रनिंग एक्सपेंस निकालने हैं। चलो रनिंग एक्सपेंस निकालते हैं फिर। तो चलो बी करते हैं यहाँ पे रनिंग, इसको मेंटेनेंस भी ले लो, ठीक है, रनिंग एंड मेंटेनेंस, ठीक है, रनिंग एंड मेंटेनेंस चार्जेस। तो रनिंग एंड मेंटेनेंस चार्जेस कौन कौन से होंगे? हाँ हाँ सही बोल रहे हो, सही बोल रहे हो, बिल्कुल सही बोल रहे हो आप। डेप्रीसिएशन, जैसे पिछली बार डेप्रीसिएशन था तो वही भाई कॉस्ट कितनी है? दस लाख, ठीक है, वेरी गुड, सही बोल रहे हो।
हाँ तो दस लाख तो उसकी कॉस्ट है है ना? और जो उसकी लाइफ है वो कितनी है? फाइव ईयर। हमें कितने महीने का निकालना है? एक महीने का, तो डिवाइड बाय ट्वेल्व, तो कितना आएगा यहाँ पे? तो यहाँ पे अगर आप कैलकुलेट करोगे तो कितना आएगा, यहाँ पर आएगा आपका one six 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 seven. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। और नेक्स्ट क्या आएगा यहाँ पे? वेरी गुड, क्या आएगा? Petrol and oil charges, petrol and oil charges, very good. तो हाँ सही बोल रहे हो आप, हर सौ किलोमीटर में कितनी कॉस्ट आती है? हाँ तो हर सौ किलोमीटर कितनी कॉस्ट आती है? कितनी? फाइव हंड्रेड। पर सौ किलोमीटर कितनी कॉस्ट आती है? फाइव हंड्रेड। तो कॉस्ट कितनी? पाँच सौ। कितने किलोमीटर में? सौ किलोमीटर। जब सौ किलोमीटर चलती है तो उसमें कितनी कॉस्ट आती है? पाँच सौ रुपये आती है। और टोटल, और टोटल कितने किलोमीटर चली? हाँ कितने किलोमीटर चली? हाँ तो कितने किलोमीटर चली? आप कह रहे हो क्या सर आपने रनिंग किलोमीटर निकाला ही नहीं। तो भाई क्या करना है वहाँ पे, आपको कुछ नहीं करना है। जो आपने चालीस पैसेंजर किलोमीटर जो वहाँ पे मल्टीप्लाई करे थे वो उसमें से हटा दो। यानी कि अगर मैं बोलूँ सीधी बात कि भाई चालीस किलोमीटर चली मल्टीप्लाई बाय कितना, तीन अप एंड डाउन ट्रिप्स लेती है, बिल्कुल एक तरफ में चालीस किलोमीटर था इंटू टू कर लो, वेरी गुड, और चालीस किलोमीटर तो हमने लगा ही दिया और यहाँ पे पच्चीस दिन चलती है, तो मल्टीप्लाई कर लो, टोटल मंथ में कितने किलोमीटर चलेगी? छः हज़ार। तो उसको मल्टीप्लाई करते हैं छः हज़ार किलोमीटर से, कितना आएगा? हाँ बिल्कुल सही, कितना? तीस हज़ार। अब बात करते हैं एक और इसमें आएगा रिपेयर चार्ज। अगर आप क्वेश्चन पढ़ोगे तो उसमें क्या है, रिपेयर चार्ज भी दिया था। तो रिपेयर चार्ज, रिपेयर कितना है, टोटल दिया है आपको बीस हज़ार। हमें कितने महीने का निकालना है? एक महीने का, तो डिवाइड बाय ट्वेल्व कर दो, तो कितना आएगा? वन सिक्स सिक्स सेवन, बिल्कुल सही। अब यही थे सारे के सारे आपके रनिंग चार्जेस, ठीक है। अब हम इनको भी ऐड कर लेते हैं, कितना आएगा? ऐड करो, सब ऐड करो, कितना आएगा? Four eight three three three. और इससे पहले वाले कितना आया था, निकाला था? हाँ पहले वाले कितना आया था? वन नाइन वन सिक्स सेवन ना। हाँ पहले वाले कितना आया था, ऊपर लिख दे रहा हूँ मैं यहीं पे one nine one six seven. इन सबको ऐड कर लो तो क्या बन जाएगा टोटल? हाँ टोटल Operating कॉस्ट, तो ऐड कर दो ए प्लस बी, ए मान लो, इसको भी मान लो, ऐड कर लो, कितना आएगा? हाँ सही बोल लो, कितना आएगा? सिक्स सेवन, हाँ फाइव डबल ज़ीरो, ठीक है। तो ये टोटल Operating कॉस्ट हो गई। हाँ वेरी गुड। तो अब इसके बाद अगर हम बात करें कि एक जो पॉइंट हमने छोड़ दिया था ऊपर, वो क्या छोड़ा था हमने कि जो ड्राइवर और कंडक्टर हैं वो टेकिंग का कितना परसेंट लेंगे, टेन परसेंट कमीशन भी खाएंगे, ठीक है। तो हमने जो टेन परसेंट कमीशन की बात करी, वो टेन परसेंट कमीशन क्या था, जो कॉस्ट का टेन परसेंट कमीशन है, वो यहाँ पे कौन खाएंगे, ड्राइवर और कंडक्टर, वो भी आधा और आधा, ठीक है। तो यहाँ पे हमें वो भी निकालना है, तो हम निकालेंगे यहाँ पे कैसे, commission of driver and conductor, conductor को आधा लिख देते हैं टेन परसेंट, हाँ टेन परसेंट ऑफ टेकिंग, ठीक है, is equal to कितना, sixty seven thousand five hundred जो Operating कॉस्ट आई, मल्टीप्लाई इसका टेन परसेंट निकालना है आपको, हाँ कितना निकालना है, टेन परसेंट, थोड़ा रोशनी में ले लेते हैं, कितना निकालना है हमें, टेन परसेंट, हाँ। तो यहाँ पे जो हमने निकालना है, कैसे टेकिंग निकालेंगे, sixty seven thousand five hundred तो हमारी Operating कॉस्ट है, मल्टीप्लाई बाय जो टेन परसेंट है वो तो हमने ठीक ले लिया यहाँ पे, बट नीचे क्या वैल्यू आएगी, तो थोड़ा समझना है इस बात पे कि अगर मान लीजिए कि आपकी टोटल जो कॉस्ट है वो हंड्रेड है मान लीजिए, ठीक है, उसमें पंद्रह परसेंट आपने एज्यूम करा है कि अपना प्रॉफिट है आपका, ठीक है, पंद्रह परसेंट आपका प्रॉफिट है, माइनस करते कितना आएगा हमारा एटी फाइव, जिसमें दस परसेंट क्या है, कमीशन है, किनका है, ड्राइवर और कंडक्टर का। तो एक्चुअल जो कितना आएगा यहाँ पे सेवेंटी फाइव, जो एक्चुअल जो कॉस्ट होगी वो कितनी होगी यहाँ पे सेवेंटी फाइव, ठीक है। तो नीचे क्या वैल्यू आएगी सेवेंटी फाइव, ठीक है। तो निकाल के बताइए कितना आएगा, हाँ कितना, नाइन थाउजेंड, ठीक है, रोशनी में ले लेते हैं इसको नाइन थाउजेंड, ठीक है, हाँ तो ये हमारा नाइन थाउजेंड आ गया, इसको ऐड कर लेते हैं फिर। तो ये भी तो कॉस्ट है आपकी, जो आपने दस परसेंट उन्होंने खाया वो भी कॉस्ट है, तो नाइन थाउजेंड आपने ऐड कर लिया, ठीक है। हाँ क्योंकि अब कुछ लोग कहेंगे सेवेंटी फाइव क्यों लिया, सेवेंटी फाइव कैसे आ गया भाई, ये sixty seven thousand five hundred की जो वैल्यू है वो सेवेंटी फाइव ही है, जो ऊपर रखते हैं वही नीचे भी आता है, वो इसकी वैल्यू नीचे आती है। सिक्सटी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की जो वैल्यू वो कितनी है, सेवेंटी फाइव, वो अब जाके आप ऐड कर रहे हो, है ना, तो नाइन थाउजेंड आ गई। अब हमें इसमें क्या करना है, सबसे पहले हमने कमीशन ऐड करा, इसके बाद हमें क्या ऐड करना है, प्रॉफिट ऐड करना है, ठीक है। तो प्रॉफिट कितना है, पंद्रह परसेंट एज्यूम कर रखा है, ठीक है। तो किसमें निकलेगा, इसकी जो एडिंग वैल्यू आएगी, एडिंग वैल्यू कितनी आएगी, seventy six thousand five hundred. अब ये निकलेगा seventy six thousand five hundred multiply by कितना परसेंट, पंद्रह परसेंट। अब यहाँ पे कौन सी वैल्यू आएगी, हाँ नीचे कौन सी वैल्यू आएगी, कौन सी आएगी, बिल्कुल सही 85, क्योंकि 10% आप इसमें ऐड कर चुके हो। अब कौन सी वैल्यू आएगी, 85, नीचे रख दो 85, कैलकुलेट कर लो कितना आएगा, हाँ कितना आएगा, तेरह हज़ार पाँच सौ, बिल्कुल सही कह रहा हूँ। तो ऐड कर लेते हैं इसको, कितना आएगा हमारा, ऐड करो फटाफट ऐड करो यार, क्यों इतना लेट करते हो, जल्दी ऐड करो ना यार, हाँ जल्दी ऐड करो, कितना आएगा, नब्बे हज़ार, तो नब्बे हज़ार आएगा टोटल टेकिंग। और यहाँ पे हमें निकालना क्या था, हमें निकालना था फेयर पर पैसेंजर किलोमीटर। क्या निकालना था हमें यहाँ पे, फेयर पर पैसेंजर किलोमीटर। तो कैसे निकालेंगे, कुछ नहीं करना है, जब हमें पता चले कि टोटल टेकिंग हमारी इतनी है, कितनी, नब्बे हज़ार, और डिवाइड कर लो कितने से, टोटल पैसेंजर किलोमीटर से कितने से, दो लाख चालीस हज़ार से, तो जो आएगा वो आपका क्या होगा, फेयर पर पैसेंजर किलोमीटर होगा। कितना आएगा, हाँ जल्दी बताओ कितना आएगा, कितना आएगा, zero point three seven five, very good. तो ऐसे ही होते हैं क्वेश्चन, ठीक है। आज दो क्वेश्चन करें, कल एक दो और करेंगे, है ना, ऐसे करके पूरा चैप्टर खत्म कर देंगे Operating का भी, है ना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, सॉरी इसी टॉपिक के साथ। और एक बात और है कि देखिए घबराने की जरूरत नहीं है क्लास इलेवेंथ वालों को, ठीक है। क्लास इलेवेंथ का अलग चलेगा, उनकी प्लेलिस्ट अलग आएगी, और जो ग्रेजुएशन लेवल के बच्चे हैं उनकी प्लेलिस्ट अलग चलेगी, ठीक है। तो इसमें घबराने वाली बात नहीं है, है ना, और इसमें कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, उनकी वीडियोस भी रेगुलर आएंगी और आपकी वीडियोस भी रेगुलर आएगी, तो ठीक है। तो चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.